आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ डाउनलोड नाओ प्रसंद दिया गया है एक से सो तक की समसंख्याओं का ओसत क्या होगा ओसत का योग बताना ओसत योग हमें बताना है कितना रहा है देखे सबसे पहले हम यहाँ पर समसंख्याओं क्या होता है ओसत हमारे पास होता है यहाँ पर कि संख्याओं का योग संख्याओं का योग बटे संख्या में निकालनी होती है, यह हमारे पास ओसाता जाता है, तो इसके लिए हमें योग निकालना पड़ेगा, एक से सो तक की संख्या है कौन से होती है, जैसे दो होता है, चार होता है, छे होता है, आट होता है, और इसी तरह से यह 98 और 100 हो जाएगा, तो यह हमारे पास एक कह सकते हैं 2 पलस 1 यानि ये हो जाएगा हमारे पास 98 बटे 2 पलस 1 यानि हम कह सकते हैं 59 पलस 1 59 पलस 1 यानि 50 तो 1 से 100 तक 50 समसंख्या है सबसे पहले तो हमें ये याद रखना है दूसरी बात हमें पता होना चाहिए कि यहाँ पर अगर हम कुछ देखते हैं इन दोनों के बीच में दो दो कांतर है दो दो कांतर है इसका मतलब ये रहा कि इसमें पर्थम पद को अगर हम A लेते हैं A पर्थम पद A पर्थम पद हमारे पास कितना जाएगा 2 आ जाएगा और अंतिम पद को हम L लेते हैं, ये हमारे पास है अंतिम पद, अंतिम पद कितना हो जाएगा हमारे पास, ये हो जाएगा हमारे पास यहाँ पर 100, तो पर्थम पद और अंतिम पद हमारे पास पता चल गए है, अब हमें निकालना है इनका योग, तो योग बराबर किसके होता है, S N, N बटे 2, लस्लास्ट का पद है हमारे पास सो तो इनका योग कितना हो जाएगा अगर हम करेंगे तो इनका योग हमारे पास हो जाएगा यहाँ पर पचीस गुना एक सो दो तो पचीस गुना एक सो दो वराबर किसके होता है पचीस गुना पचास पुरा का पुरा हो जाएगा और पची सब्सक्राइब कि Dual से लेके Neat आहीन से जादा स्टुटेंड का भरु दू け